लोकतंत्र राज में लोग अपने सबसे बड़े अधिकार मताधिकार से अपने जननायक चुनते हैं ताकि गांव शहर का विकास हो सके, उनकी हर समस्या का निदान हो सके। पर जब ऐसे जिम्मेदार जनप्रतिनिधि गांव वालों को बिना बताए कहीं गायब हो जाएं तो क्या होगा? कौन करेगा जनता का काम? ऐसे ही ये ग्राम पंचायत जिला गरियाबंद में है, जहां का सरपंच उप सरपंच दोनों महीने भर से गायब हैं, जिससे पूरा ग्राम पंचायत का काम ठप हो चुका है। अब ग्रामीण अपनी बुनियादी पंचायती कार्यों के नहीं होने से परेशानी में फंसे हुए हैं। क्या है पूरा मामला, देखिए हमारी स्पेशल रिपोर्ट। यह हैरान कर देने वाला मामला है जिला गरियाबंद विकासखंड फिंगेश्वर के ग्राम पंचायत परसदा जोशी का, जहां सरपंच प्रज्ञा साहू और उप सरपंच तुलसी साहू एक महीने से गायब हैं। आपको बता दें कि रिश्ते में दोनों सरपंच और उप सरपंच पति पत्नी हैं। इनको गांव से गायब हुए महीने भर से अधिक समय हो चुका है, जिससे ग्राम पंचायत का पूरा कार्य ठप हो चुका है। क्योंकि पंचायत के बहुत से कार्यों में सरपंच के दस्तखत की काफी जरूरत होती है, इसलिए सरपंच के नहीं होने से काफी कामकाज प्रभावित हो रहा है। ग्रामीणों ने बताया कि सरपंच उपसरपंच के गायब होने से स्कूली बच्चे आए जाति प्रमाण पत्र बनाने, सरपंच से दस्तखत करवाने महीने भर से गली गली भटक रहे हैं। दस्तखत नहीं होने से निवास आय जाति प्रमाण पत्र नहीं बन पा रहा है, जिससे छात्रों को छात्रवृत्ति नहीं मिल पाएगी।
सरपंच के नहीं रहने से एक महीना से पूरा व्यवस्था चरमरा गया है। स्कूली छात्र छात्राओं का आय जाति प्रमाण पत्र बनाने में भी दिक्कत हो रहा है। किसी की मृत्यु प्रमाण पत्र में बनाने की दिक्कत है। शौचालय में भी राशि आहरण में गड़बड़ हो रहा है। सभी व्यवस्था के लिए हमारे सीओ साहब से हम लोग मांग कर रहे हैं कि वैकल्पिक व्यवस्था के लिए किसी पंच को सरपंच का पावर दिया जाए अभी व्यवस्था के लिए, और सभी नागरिकों का काम रुकना नहीं चाहिए।
और सरपंच तो नहीं है अभी, सरपंच के नहीं रहने पे हमारे गांव के जो छोटे-छोटे बच्चे हैं वो अभी जो पैसा मिलते हैं छात्रवृत्ति, उसमें परेशानी जा रहे हैं। और वो परेशानी अब उनके दस्तखत बिना कुछ नहीं होते। अब न उप सरपंच है न सरपंच है, दोनों मियाँ बीबी हैं। और इसी वाद को लेकर के हम लोग, हमारे बच्चे तो है इधर उधर भटक रहे हैं। अभी तक उनके पैसा नहीं मिल रहा है, ना किसी प्रकार के उनका सील मोहर लगता है सरपंच का, और सरपंच का साइन लगता है, ये कुछ नहीं हो रहा है।
सरपंच के नहीं रहने से बहुत परेशानी हो रहा है। छोटे छोटे बच्चा मन के जो फीस मिलने वाला है वो भी नहीं हो रहा है। स्वयं मैं भी मोर नाती मन के नाम जुड़वाने वाला हूँ तो बिना ओकर दस्तखत बिना नाम नहीं जुड़ा थे, बहुत परेशानी है। अच्छा बोला बोलता ना मेरा क्या कर लोगे, जाओ, मेरे तो विधायक सांसद मेरे हाथ में है।
कहाँ है सरपंच, इसको कुछ पता चला है आपको?
कोई पता नहीं है कहाँ है।
कोई पता नहीं।
और ओकर आदमी मन हावे।
जब Glibs डॉट इन के संवाददाता ने ग्रामीणों के साथ सरपंच के घर पड़ताल करने गए तो सरपंच के आलीशान बंगले में ताला लटका हुआ था।
जी हाँ, गांव के प्रथम नागरिक कहे जाने वाले सरपंच ही गांव से गायब है। जब इसकी पड़ताल करने हम गांव में ही सरपंच के घर पहुंचे तो आप देख सकते हैं यहां से सरपंच गायब है और ये आज ही का नहीं, लगभग एक माह से ज़्यादा हो चुका है। सरपंच और उप सरपंच इस गांव से नदारद हैं, कहीं चले गए हैं और इस बात की खबर गांव वालों को नहीं है। जैसे ही हम घर पहुंचे तो आप देख सकते हैं गेट में ताला लगा हुआ है और ग्रामीण बराबर यहाँ आके देखते रहते हैं कि सरपंच आए हैं कि नहीं। जब इस समस्या को लेकर जनपद पंचायत पहुंचे ग्रामीण तो इस बात को भी सीओ के सामने रखा गया कि सरपंच जो है एक महीने से माह भर से गांव से गायब है।
जब हमने ग्राम परसदा जोशी के सरपंच और उपसरपंच के अचानक गायब होने के कारण जानने की पड़ताल की तो पता चला कि दोनों पंचायत प्रतिनिधि के खिलाफ गांव के ही बेनराज सतनामी के गाली गलौच और मारपीट करने के मामले को लेकर राजिम थाना में एफआईआर दर्ज करवाई है, जो कि सरपंच और उपसरपंच के खिलाफ एससी एसटी एक्ट के तहत मामला दर्ज है, जिसकी गिरफ्तारी होनी है। गिरफ्तारी के डर से दोनों जनप्रतिनिधि गांव से फरारी काट रहे हैं।
उसके ऊपर एफ आई आर है, एस टी एस सी का धारा लगा हुआ है।
किस वजह से?
वो बेराज सोनी जी, मैं जैसे मैं, मेरा ही नहीं नाम है, मेरे को साला चमार ऐसा करके दो थप्पड़ लगाया था, इसी कारण से मैं थाना में एफ आई आर दर्ज करवाए थे, राजिम थाना में।
कहाँ के थाना में?
और उसको एस पी रेंज ने उसको जांच किया, जांच में वो सही भी पाया गया है, इस कारण से वो फरार है। उसको चार महीना हो गए सर और अभी तक उसको गिरफ्तारी नहीं हुआ है। उसको बचा रहा है और वो जो खुलेआम बोलता है कि मैं मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, मेरा तो विधायक और संसद मेरा आदमी है, तुम लोग मेरा कुछ नहीं कर सकते, ऐसा करके खुलेआम वो बोलता है।
ग्रामीणों ने बताया कि सरपंच और उसके साथियों ने ग्राम के पूरे डेढ़ करोड़ की रेत बेचकर पैसा गबन कर लिया है। और जब इसका हिसाब पूछने ग्राम में एक बैठक का आयोजन हुआ तो बेनराज सोनी ने इसके भ्रष्टाचार को उजागर किया तो, तो बौखलाए सरपंच और उसके साथियों ने बेनराज पर ताबड़तोड़ हमला करते हुए जाति विशेष गाली दी, जिसके बाद पीड़ित ने इसकी रिपोर्ट राजिम थाना में की। पुलिस ने इस मामले पर कार्रवाई करते हुए भारतीय दंड विधान के तहत धारा दो सौ चौरानवे, पाँच सौ छह, तीन सौ तिरानवे, एक सौ सैंतालीस S C S T act के तहत मामला पंजीबद्ध किया है, जिसमें सरपंच और उसके साथियों की गिरफ्तारी होनी निश्चित है। इसी के डर से सरपंच उपसरपंच गांव से फरार हैं, जिनकी तलाश में पुलिस जुटी है। बहरहाल पंचायती काम पूरी तरह प्रभावित है।
सरपंच जो है एक माह से लगभग पंचायत में नहीं है और कहाँ गए अभी तक के तो जानकारी नहीं हो पाए हमको, और जिससे पंचायत का कार्य जो है प्रभावित हुआ है।
इसकी जानकारी क्या आपने उच्च अधिकारियों को दी है?
हाँ, मौखिक में मतलब वो जनपद में दिए थे।
क्या हुआ उसके बाद, क्या जवाब मिला?
उसके बाद कोई जवाब नहीं मिला है अभी तक। हाँ,
आपको नहीं लगता कि उनकी अनुपस्थिति में पंचायत का कार्य प्रभावित हो रही है?
प्रभावित हुआ है, मैं तो महसूस करता हूँ।
कार्य प्रभावित होगा।
सरपंच के न होने से जनपद पंचायत के सीईओ ने कहा कि तत्कालिक व्यवस्था के लिए पंचायती राज अधिनियम देखना होगा। उसी के तहत बच्चों के आय, जाति और निवास में किसका दस्तखत होगा, ये जल्द व्यवस्था की जाएगी।
अभी पंचायत की व्यवस्था, वैकल्पिक व्यवस्था अपन देखेंगे क्या हो सकता है।
व्यवस्था के लिए कोई वैकल्पिक व्यवस्था राशि आहरण करने
राशि आहरण करने के लिए सचिव सक्षम है। यदि सरपंच फरार है तो एसडीएम साहब के निर्देशानुसार किसी को अपन प्रभार दे देंगे और वो अपन आहरण कर लेंगे।
वही वही वही। चलिए।
इसके राशि आहरण के लिए काम नहीं रुकेगा, ये तो तय है, ठीक है।
और जो बच्चों की जाति प्रमाण पत्र है, वृद्धा पेंशन है,
जाति प्रमाण पत्र के लिए देखिए, जाति प्रमाण पत्र के लिए उप सरपंच और सरपंच मेरी जानकारी में दोनों नहीं है, ठीक है। तो उनके जगह पे पंचायती राज अधिनियम में अध्ययन करके अपन देख लेंगे कि उसके जगह पे यदि किसी को वरिष्ठ को या किसी को प्रभार दिया जा सकता है एसडीएम के आदेश पे, तो अपन प्रभार दिला देंगे।
ये कब तक के हो जाएँगे?
ये अपन जल्दी ही कर लेंगे, मैंने एसडीएम साहब के नॉलेज में डाल दिया है।
जिनको गांव वालों ने जनप्रतिनिधि के रूप में चुना, ये सोचकर कि गांव का विकास होगा और उनका कोई भी काम अटकेगा नहीं, लेकिन गांव वालों को क्या पता था कि उनके जनप्रतिनिधि भगौड़े निकलेंगे। जी हां, ग्राम पंचायत परसदा जोशी से जैसे ही सरपंच और उपसरपंच फरार हुए और गायब हो गए तो गांव में इतनी समस्या बढ़ गई कि ग्राम पंचायत का कोई भी काम नहीं हो रहा है। ज्यादातर दिक्कत उन बच्चों को आ रहा है जो आय जाति प्रमाण पत्र बनवाने, सरपंच का दस्तखत करवाने के लिए भटक रहे हैं। जो जानकारी हमें मिला है उस जानकारी के तहत सरपंच और उपसरपंच के खिलाफ मामला राजिम थाने में पंजीबद्ध है, जिसमें सरपंच और उपसरपंच की गिरफ्तारी होनी है। इसी के डर से सरपंच और उपसरपंच दोनों ही गांव से फरारी काट रहे हैं। अब देखना यह होगा कि इनकी कब तक गिरफ्तारी होती है और ये भी देखना होगा कि ग्राम पंचायत में सरपंच और उपसरपंच के नहीं होने पर जो काम अटक रहे हैं उनको करवाने के लिए जिला प्रशासन या फिर जनपद पंचायत फिंगेश्वर कौन से कदम उठाते हैं। Glibs डॉट इन के लिए कैमरामैन लक्ष्मी शंकर के साथ शेख इमरान, गरियाबंद। Glibs डॉट इन में खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
For more information, log on to www.glibs.in.